नमस्कार दोस्तों स्वावत है आप सभी का उत्रखंड पोश्ट पर उत्रखंड में आगामे विधान सबा चुनाव में टाल ठोक रही आम आगनी पार्टी ने चुनावी साल में उत्रखंड में भी केजरिवाल को साकार करने के लिए पूरी ताकत जोक दिये मंगलवार को दिल्ली के मुख्यमंतरी अरविंद केजरिवाल एक बार फिर उत्रखंड आ रहे हैं केजरिवाल ने सोमवार को खुट टूइट कर इसकी जानकरी दिये अरविंद केजरिवाल ने टूइट किया है कल उत्रखंड जा रहा हूँ आम आदमी पार्टी कल एक बेहत महत्वपूर्ण घोशना करने जा रही है उत्रखंड की प्रगती और विकास के लिए ये घोशना एक मील का पत्थर साबित होगी आम आदमी पार्टी ने अर्विंद केजरिवाल के कार्यकरम के बारे में ट्वीट कर जानकारी दी कि दिल्ली के मुख्य मंतरी उत्रखंड में प्रेस कौनफरेंस करेंगे और एक बहुत बड़ी घोशना भी करेंगे साथ ही अर्विंद केजरिवाल देहरादुन में एक विशाल रोड शो भी करेंगे आम आदमी पार्टी का दावा है कि अर्विंद केजरिवाल की घोशना से उत्राखंड का भविश्य हमेशा के लिए बदल जाएगा केजरिवाल के आने से पहले ही बड़ी घोशना करने के एलान से उत्राखंड की सियासी गलियारों में हटकम मचा हुआ है कि आखिर आम आदमी पार्टी उत्राखंड के लिए क्या बड़ा एलान करने वाली है आपको पता दे कि इससे पहले 11 जुलाई को अर्विंद केजरिवाल दहरादून आये थे और उन्होंने उर्जा छेत्र में चार बातों का एलान किया था जिस में राज्य के हर परिवार को 300 यूनिट मुफ्त बिजली, किसानों को फ्री बिजली, पुराने बिल माफ और 24 घंटे बिजली की गारंटी दी थी उनके इस एलान के बाद मुफ्त बिजली को लेकर उत्रखंड का सियासी माहौल गर्मा गया था आज मैं खास कर बिजली के क्षेत्र में चार बातों की गारंटी दे के जा रहा है जैसे दिल्ली में करके दिखाया, वैसे ही उत्राखंड के अंदर हमारी सरकार बनेगी 300 यूनिट बिजली तक हर परिवार को मुफ्त बिजली दी जाएगे दूसरी बात पुराने बिल माफ किये जाएगे पुराने बिल नहीं देने पड़ेंगे एक नए सीरे से शुरुवात की जाएगे तीसरी चीज उत्राखंड में 24 घंटे बिजली देंगे फ्री बिजली का ये मतलब नहीं है कि बिजली कम देंगे पूरी बिजली देंगे 24 घंटे बिजली देंगे मुफ्त बिजली देंगे और चौथी बात किसानों को उत्राखंड के किसानों को मुफ्त बिजली दी जाएगे और मैं ये बता दू हमारा मैं जो कहता हूँ वो चुनावी जुमला नहीं होता केजरिवाल जो कहता है वो करता है आज जो मैं कह रहा हूँ वो केजरिवाल की गारंटी है अब एक बार फिर अर्विंद केजरिवाल के दोरे और उससे पहले बड़ी घोशना के ऐलान से उत्राखंड में सियासी माहौल गर्म है ऐसे मैं अब सब की नजर इस बात पर है कि आखिर केजरिवाल क्या बड़ा एलान करने वाले है उत्राखंड से जोड़ी तमाम खबरे पाने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें वीडियो को लाइक करें और शियर जरूर करें